नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि glix m tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, glix m tablet को कैसे लेना चाहिए और glix m tablet की वजह से क्या side effects हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि glix m tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। ग्लिक्स एम एक ब्रांड नेम है। glix m tablet के अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है। glix m tablet के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन ग्लिक्लेजाइड 80 mg और मेटफॉर्मिन 500 mg होता है। जब किसी व्यक्ति का ब्लड शुगर लेवल किसी एक दवा से नियंत्रण में न हो रहा हो, तब डॉक्टर दो दवाओं के कॉम्बिनेशन वाली glix m tablet को लेने की सलाह दे सकता है। glix m tablet का उपयोग टाइप टू डायबिटीज में ब्लड शुगर लेवल को नियंत्रण में करने के लिए किया जाता है। glix m tablet शरीर में ब्लड शुगर के लेवल को कम करती है। शरीर में शुगर के लेवल को नियंत्रण में रखना बहुत ही जरूरी होता है, क्योंकि लंबे समय तक शुगर लेवल ज्यादा रहने की वजह से किडनी डैमेज हो सकती है, आंखों की देखने की दृष्टि कम हो सकती है और शरीर की नसें डैमेज हो सकती है। इसलिए शरीर में शुगर के लेवल को नियंत्रण में रखना बहुत ही जरूरी होता है। खाना खाने के दो घंटे बाद एक नॉर्मल व्यक्ति का ब्लड शुगर लेवल 140 से कम होता है। खाना खाने के दो घंटे बाद यदि किसी व्यक्ति का ब्लड शुगर लेवल 140 से लेकर 200 के बीच में है तो वह व्यक्ति प्री डायबिटिक स्टेज पर है। प्री डायबिटिक स्टेज पर शुगर लेवल को बिना दवाओं की मदद से नियंत्रण में किया जा सकता है। प्री डायबिटिक स्टेज पर शुगर लेवल को नियंत्रण में करने के लिए रेगुलर एक्सरसाइज और लाइफस्टाइल व खान पान में बदलाव करके ब्लड शुगर लेवल को नियंत्रण में किया जा सकता है। यदि किसी व्यक्ति का ब्लड शुगर लेवल 200 से ज्यादा है तो हम कह सकते हैं कि उस व्यक्ति को डायबिटीज की समस्या है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। side effects की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में glix m tablet की वजह से कोई side effects नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में glix m tablet की वजह से कुछ side effects हो सकते हैं, जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, सिरदर्द होना, चक्कर आना, मुंह के स्वाद में बदलाव होना, दस्त होना, कब्ज होना और पेट में दर्द होना आदि side effects glix m tablet की वजह से हो सकते हैं। ये side effects glix m tablet की खुराक से संबंधित होते हैं। अगर किसी व्यक्ति को ये side effects होते हैं तो डॉक्टर glix m tablet की डोज को कम कर सकता है। glix m tablet की वजह से ब्लड शुगर लेवल बहुत ज्यादा कम होने की संभावना बहुत ही कम होती है। इसके अलावा यदि किसी व्यक्ति को glix m tablet को लेने के बाद सांस लेने में दिक्कत, मुंह, गले, होठों या त्वचा पर सूजन, त्वचा पर खुजली, त्वचा पर रैशेस या एकदम से बुखार होता है तो आपको तुरंत ही डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए, क्योंकि ये लक्षण glix m tablet की वजह से एलर्जिक रिएक्शन होने पर हो सकते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि glix m tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। glix m tablet को खाना खाने से तुरंत पहले या खाना खाने के बीच में लेना रिकमेंडेड होता है। आमतौर पर 18 साल से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर glix m tablet को दिन में दो बार सुबह व शाम को लेने की सलाह देते हैं। glix m tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। अब हम डिस्कस करेंगे कि glix m tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। शुगर को अच्छी तरह से नियंत्रण में करने के लिए आपको glix m tablet के साथ-साथ रेगुलर एक्सरसाइज करनी चाहिए, चिंता व तनाव से बचना चाहिए, पर्याप्त मात्रा में नींद लेनी चाहिए और यदि आपके शरीर का वजन ज़्यादा है तो वजन को कम करना चाहिए। किडनी फेलियर होने पर, हार्ट फेलियर होने पर, लिवर की कोई गंभीर बीमारी होने पर, टाइप वन डायबिटीज़ होने पर, कोई सर्जरी होने पर, डायबिटिक कोमा होने पर और कीटोसिस होने पर glix m tablet को लेना रिकमेंडेड नहीं होता है। ब्लड शुगर बहुत ज़्यादा कम होने से बचने के लिए आपको glix m tablet को लेने के बाद खाने को स्किप नहीं करना चाहिए और आपको glix m tablet को लेने के बाद आपको अपने रेगुलर शेड्यूल पर खाने का सेवन करना चाहिए। प्रेग्नेंट महिलाओं में ब्लड शुगर लेवल को नियंत्रण में करने के लिए इंसुलिन को ही सबसे सुरक्षित माना गया है। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए glix m tablet का सेवन करना रिकमेंडेड नहीं है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका glix m tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।